Hello students, maths class 6, exercise 3.7, question number 4. Determine the smallest three digit number which is exactly divisible by 6, 8 and 12. Smallest three digit का वो सबसे स्मॉलेस्ट नंबर हमने बताना है जो क्या होना चाहिए, एग्जैक्ट डिविजिबल होना चाहिए बाय 6, 8 एंड 12। जहाँ पे हमने ये निकालना होता है कि एग्जैक्ट डिविजिबल हो इन नंबर से, तो वहां पे हम निकालते हैं उन नंबर्स का एलसीएम। तो यहाँ पे निकालेंगे LCM of, LCM of 6, 8 and 12, 6, 8 and 12, इन तीनों नंबर का हम क्या निकालेंगे, एलसीएम। यहाँ पे हम एलसीएम निकालते हैं 6 इन 6 8 12, तीनों ही नंबर 2 से डिविजिबल है तो हम यहाँ पे 2 लिखेंगे, 2 से डिवाइड करेंगे, 2 into 3 6, 2 into 4 8, 2 into 6 12। अब फिर अगेन हम 2 से डिवाइड करेंगे, 3 एज इट इज लिख देंगे, 2 3 से डिविजिबल नहीं है तो 3 एज इट इज लिखेंगे, 4, 2 से डिविजिबल है तो हमने 2 लिखा यहाँ पे डिवाइड करके, और 2 इंटू 3 6। अब फिर अगेन टू, टू टू से डिविजिबल होता है तो हम 2 पे ही लेके जाएंगे, यहाँ पे आएगा 1, यहाँ 3। अब दो, अ, दोनों ही 3 हैं तो 3 से डिविजिबल होंगे, 1 1 एंड 1। तो ये एलसीएम निकाला हमने, एलसीएम लिखेंगे हम 6 8 और 12 का जो एलसीएम होगा वो यहाँ पे निकाल लेंगे। जो ये आया है इनको सभी को हम यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे, 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2, यानी कि 3 टाइम्स 2 है और 1 टाइम्स 3 है, तो मल्टीप्लाई करते हैं, 2 2 जा 4, 4 2 जा 8, 8 3 जा 24, यानी कि कितना आया है इन तीनों नंबर का एलसीएम आया है 24। अब हम क्या करेंगे, 24 की टेबल लिखेंगे साइड में, क्या करेंगे, 24 की टेबल लिखेंगे और वहां पे हम सर्च करेंगे कि कौन सा ऐसा स्मॉलेस्ट नंबर है जो 24 का, अ, 24 का मल्टीपल है। 24 का सबसे यहाँ पे स्मॉलेस्ट बताना है, तो स्मॉलेस्ट 3 डिजिट नंबर का सबसे छोटा जो मल्टीपल 24 का जो मल्टीपल होगा वो क्या होगा, इन तीनों से एग्जैक्ट डिविजिबल होगा। तो वो मल्टीपल हमें कहाँ मिलेंगे, जब हम 24 की टेबल ही उसके क्या होते हैं, मल्टीपल्स होते हैं। अगर हम 24 के यहाँ पे टेबल लिखते हैं 24 के, तो वो मल्टीपल्स निकल आएंगे। तो उसमें हम सबसे छोटा 3 डिजिट का नंबर देखेंगे, वो क्या होगा इन तीनों नंबर से एग्जैक्ट डिविजिबल, और वही हमने फाइंड आउट करना था। तो we have to find the smallest 3 digit number, we have to find, we have to find the smallest 3 digit multiple, multiple of 24। 24 क्या वो हमने क्या फाइंड आउट करना है यहाँ पे, smallest 3 digit multiple of 24 हम यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे। तो ये में क्या, यहाँ पे हम 24 की टेबल लिखते हैं, 24 वन जा होते हैं 24, 24 टू जा Four two, two multiply four six, two two जा फोर, यानी कि forty six, twenty four into three, ए sorry forty eight, two multiply four eight, two two जा फोर, फोर्टी एट तो होते हैं, ट्वेंटी फोर टू जा, यहाँ पे थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, वन, थ्री टू जा सिक्स और one seven, seventy two, twenty four four जा फोर फोर जा सिक्सटीन, वन यहाँ पे फोर टू जा एट और वन नाइन, नाइन्टी सिक्स आया है, ट्वेंटी फोर फाइव जा फाइव फोर जा ट्वेंटी टू, यहाँ पे फाइव टू जा टेन और वन ट्वेल्व। हमने बताना है स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर, तो स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर हम यहाँ तक ही टेबल लिखेंगे, आगे लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमने स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट का देखना है, कितना स्मॉलेस्ट। अगर ग्रेटेस्ट देखना होता तो हम आगे जाते, लेकिन हमने स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर देखना है तो वो वन ट्वेंटी आता है। क्या आया है वो वन ट्वेंटी, क्योंकि इससे पहले अगर जो देखते हैं नंबर जो ट्वेंटी फोर का मल्टीपल है वो इससे पहले नाइन्टी सिक्स है। नाइन्टी सिक्स कितने डिजिट का नंबर है, टू डिजिट का। नाइन्टी सिक्स टू डिजिट का नंबर है, लेकिन हमें थ्री डिजिट का स्मॉलेस्ट मल्टीपल चाहिए इसका। थ्री डिजिट का सबसे स्मॉलेस्ट मल्टीपल क्या होगा ट्वेंटी फोर का, वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। और वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव ऐसा स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट का नंबर है जो सिक्स, एट एंड ट्वेल्व तीनों से क्या होगा, डिविजिबल होगा, एग्जैक्ट डिविजिबल होगा। तो हम कहेंगे it can be seen that, हमने क्या देखा, हमने जब टेबल में देखा कि जब हम ट्वेंटी फोर की फोर से मल्टीप्लाई करते हैं तो नाइन्टी सिक्स आता है, तो ये तो होगा नहीं, थ्री डिजिट का नंबर नहीं है, तो हम क्या लेंगे, जो ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई हम फाइव करते हैं तो वो क्या आ जाता है हमारा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो ये नंबर क्या है, ऐसा स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर है जो क्या होगा, एग्जैक्ट डिविजिबल होगा सिक्स, एट एंड ट्वेल्व से। तो स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर कौन सा हुआ, smallest three digit number, smallest three digit number जो एग्जैक्ट डिविजिबल है इज इक्वल टू, जो एग्जैक्ट डिविजिबल है सिक्स, एट एंड ट्वेल्व से वो होगा वन हंड्रेड ट्वेंटी, ट्वेंटी, क्योंकि हमने थ्री डिजिट का लेना है तो थ्री डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर क्या है one hundred twenty. Now question number five, determine the greatest three digit number exactly divisible by eight, ten and twelve. तो हमने ग्रेटेस्ट बताना है थ्री डिजिट का नंबर जो एग्जैक्ट डिविजिबल होना चाहिए एट, टेन और ट्वेल्व से। जहां पे भी एग्जैक्ट डिविजिबल की बात होती है तो हम एलसीएम निकालते हैं। क्या निकालते हैं, एलसीएम। एलसीएम निकालेंगे एट, टेन एंड ट्वेल्व, इन सभी का एलसीएम निकालेंगे। थ्री नंबर्स है, इनका एलसीएम हम यहाँ पे निकालते हैं एट, टेन, ट्वेल्व। टू से डिविजिबल है, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, टू सिक्स जा ट्वेल्व। अगेन टू से डिवाइड करेंगे, two into two four, five divide नहीं होता तो फाइव एज इट इज लिख देंगे, two into three six. Again two से डिवाइड करेंगे, वन, फाइव टू पे डिवाइड नहीं होता तो एज इट इज, थ्री भी नहीं होता तो थ्री भी हमने एज इट इज लिखा है। अब थ्री से करेंगे फाइव वन, अब फाइव से करेंगे वन वन एंड वन। तो एलसीएम क्या होगा? LCM is equal to multiplication करेंगे सभी की, टू, टू कितने टाइम्स आया? Three times and three multiply five. Multiplication करो सभी की, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर फाइव जा वन हंड्रेड ट्वेंटी। कितना आया है एलसीएम? वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर। अब हमने किसके मल्टीपल्स निकालने पड़ेंगे? जैसे हमने मल्टीपल्स पीछे वाले क्वेश्चन में हमने क्या किया था, एलसीएम ट्वेंटी फोर आया था और ट्वेंटी फोर के हमने मल्टीपल्स निकाले थे। तो यहाँ पे भी हम क्या निकालेंगे, वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर के मल्टीपल्स में हम क्या देखेंगे, ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर। क्या देखेंगे वन हंड्रेड ट्वेंटी, ट्वेंटी के मल्टीपल्स में? ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर। सबसे ग्रेटेस्ट देखना है। पीछे वाले क्वेश्चन में स्मॉलेस्ट था तो हमने स्मॉलेस्ट देखा था, यानी कि टू डिजिट का नंबर आ रहा था मल्टीपल्स में, उसके बाद जो थ्री का आ गया वही हमारा आंसर हो गया। लेकिन अब यहाँ पे क्या चेक करेंगे, जो थ्री का आएगा, जो सबसे लास्ट में सबसे बड़ा होगा थ्री का, उसके बाद फोर आएगा तो उससे पहले वाला हम लेंगे क्योंकि हमने ग्रेटेस्ट लेना है। तो इसके मल्टीपल्स हम निकालते हैं, तो हम यहाँ पे लिख देंगे कि हम क्या फाइंड आउट करने चाह रहे हैं, मल्टीपल्स निकालने जा रहे हैं वन हंड्रेड ट्वेंटी के। तो यहाँ पे वन हंड्रेड ट्वेंटी के मल्टीपल्स निकालेंगे, वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन, वन हंड्रेड ट्वेंटी आया है, टू से मल्टीप्लाई करेंगे two zero zero, two into two four and two multiply one two, three zero, three two जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, फोर पे करेंगे फोर जीरो जीरो, फोर टू जा एट, फोर वन जा फोर, फोर हंड्रेड एट्टी, वन हंड्रेड ट्वेंटी का सॉरी फाइव से करेंगे, क्योंकि आप आगे क्यों करते जा रहे हो, ग्रेटेस्ट चाहिए आपको थ्री डिजिट का नंबर, ग्रेटेस्ट चाहिए, ये तो छोटे हैं यानी कि इनसे बड़े आते जा रहे हैं अभी भी इसके मल्टीपल्स जो थ्री डिजिट के हैं, तो हमने सबसे बड़ा थ्री डिजिट का मल्टीपल्स यहाँ पे चेक करना, five zero zero, five two जा टेन, वन यहाँ था, फाइव वन जा फाइव और वन सिक्स। अब वन हंड्रेड ट्वेंटी की मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स के साथ, six zero six, six two जा ट्वेल्व, वन यहाँ पे सिक्स वन जा सिक्स और one seven, one hundred twenty multiply seven, seven zero zero, seven two जा फोर्टीन, सेवन वन जा सेवन और वन एट, वन हंड्रेड ट्वेंटी मल्टीप्लाई एट करेंगे, जीरो, एट टू जा सिक्सटीन, वन आ गया, एट वन जा एट और वन नाइन। अब वन हंड्रेड ट्वेंटी की मल्टीप्लाई करेंगे नाइन के साथ, नाइन के साथ करेंगे तो nine zero zero, nine two जा एटीन, वन आ गया, नाइन वन जा नाइन और वन टेन, यानी कि जब one hundred twenty nine nine जा देखा तो कितना आया वन थाउजेंड एट्टी। तो ये फोर डिजिट का नंबर आ गया। कितने डिजिट का नंबर आ गया? फोर डिजिट का। तो हमें चाहिए ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर, इसका मल्टीपल्स चाहिए। ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट का जो हमने मल्टीपल्स चाहिए, तो थ्री डिजिट का सबसे बड़ा मल्टीपल कौन सा है वन हंड्रेड ट्वेंटी का? नाइन हंड्रेड सिक्सटी। कौन सा है ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट का, थ्री डिजिट का सबसे ग्रेटेस्ट नंबर यहाँ पे इसके मल्टीपल्स में है वो नाइन हंड्रेड सिक्सटी। बिकॉज जब हम नाइन पे चेक करते हैं वन हंड्रेड ट्वेंटी का मल्टीपल्स नाइन्थ नंबर पे कौन सा आता है वन थाउजेंड एटी, जो कि कितने डिजिट का है? फोर डिजिट का। हमें चाहिए कितने डिजिट का? थ्री डिजिट का सबसे ग्रेटेस्ट। हमने थ्री डिजिट का तो यहाँ पे भी हमें मल्टीपल मिल गया था इसका वन हंड्रेड ट्वेंटी टू जब भी हमें थ्री डिजिट का यहाँ पे मल्टीपल मिल गया था, कितना था टू हंड्रेड फोर्टी। तो हमने क्यों नहीं लिया? वन हंड्रेड ट्वेंटी भी थ्री डिजिट का था, ये भी थ्री डिजिट के थे हमें पहले, तो हमने क्यों नहीं लिया? क्योंकि हमें सबसे ग्रेटेस्ट चाहिए था थ्री डिजिट में। तो सबसे ग्रेटेस्ट के लिए हम आगे कंटिन्यू चलते गए और हमें यहाँ पे एट्थ नंबर पे नाइन हंड्रेड सिक्सटी क्या हुआ ग्रेटेस्ट, यहाँ पे ये वो मिल गया greatest digit, three digit, three digit का ग्रेटेस्ट नंबर मिल गया यहाँ पे नाइन हंड्रेड सिक्सटी, जो वन हंड्रेड ट्वेंटी का मल्टीपल्स है। तो ये नाइन हंड्रेड सिक्सटी क्या होगा, एट, टेन और ट्वेल्व से क्या होगा एग्जैक्ट डिविजिबल। तो कौन सा ऐसा जो नंबर है ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट का वो है नाइन हंड्रेड सिक्सटी। तो हम यहाँ लिखेंगे the, the greatest, the greatest, the greatest three digit number, three digit number, the greatest three digit number exactly divisible by, exactly divisible by eight, ten and twelve is nine hundred sixty. क्या है वो नंबर जो इन थ्री, थ्री डिजिट का सबसे ग्रेटेस्ट नंबर वो कौन सा है जो इन तीनों से एग्जैक्ट डिविजिबल है, वो है नाइन हंड्रेड सिक्सटी। हाँ जी, question number 6, the traffic lights at three different road crossing change after every forty eight second, seventy two second and one hundred eight second respectively. Traffic light change हो रही है डिफरेंट क्रॉसिंग चेंज से, डिफरेंट कलर के रोड क्रॉसिंग चेंज से वो चेंज हो रही है फोर्टी एट सेकंड के बाद। एक लाइट कितने बाद चेंज हो रही है forty eight second, seventy two second and one hundred eight second के अकॉर्डिंग वो चेंज हो रही हैं। If they change simultaneously at seven A M, अगर वो चेंज होती हैं सात बजे, कितने A M, seven A M अगर वो चेंज होती हैं तो at what will time they change simultaneously again, तो वो दोबारा कितने बजे चेंज होगी, यानी कि हमने वो टाइम फाइंड आउट करना है। यहाँ पे क्या फाइंड आउट करना, वो टाइम हमने यहाँ पे बताना है जहाँ पे वो दोबारा चेंज होंगी। अगर वो पहले सेवन ए एम चेंज हो रही है तो दोबारा वो कितने बजे, कौन से टाइम पे वो चेंज होगी। यहाँ पे सेकंड हमें गिवन है तीनों लाइट्स की जो चेंज हो रही है, तो हम क्या निकालेंगे, एलसीएम निकालेंगे हम, L C M of, LCM of forty eight, seventy two and one hundred eight, इन तीनों का हम क्या निकालेंगे, एलसीएम। एलसीएम निकालते हैं हम।
Forty eight, seventy two, one hundred eight. Two से डिविजिबल है तो टू से डिवाइड करेंगे, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स, वन बच गया यहाँ पे, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू फाइव जा टू डिजिट लेंगे, टू फाइव जा टेन, टू फोर जा एट। टू से डिवाइड किया सभी को और यहाँ पे लिखा हमने अगेन हम टू से डिवाइड करेंगे, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, ट्वेल्व आया है। अब यहाँ पे टू टू जा फोर, सॉरी टू वन जा टू, थ्री में से टू माइनस करेंगे वन बच जाएगा तो ये सिक्सटीन हो गया, यानी कि टू वन जा टू। अब यहाँ पे टू एट जा सिक्सटीन, एटीन आया है, टू टू जा फोर और टू सेवन जा फोर्टीन, ट्वेंटी सेवन। अगेन टू से डिवाइड करेंगे, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू नाइन जा एटीन एंड ट्वेंटी सेवन टू से डिविजिबल नहीं है क्योंकि यहाँ पे ऑड नंबर है वंस प्लेस पे। अब हम फिर टू से करेंगे, टू थ्री जा six, nine as it is क्योंकि नाइन टू से डिविजिबल नहीं है, ट्वेंटी सेवन भी टू से डिविजिबल नहीं है। अब हम थ्री से डिवाइड करेंगे, किससे डिवाइड करेंगे, थ्री से, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन। अगेन थ्री से डिवाइड करेंगे, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन। अब दोबारा से थ्री से वन, वन एंड वन। तो एलसीएम क्या होगा, एलसीएम होगा two multiply two multiply two multiply two and three times three की मल्टीप्लीकेशन करेंगे। यहाँ पे फोर कितने टाइम्स है, फोर टाइम्स, फोर टाइम्स तो टू गिवन है, टू आया है एंड थ्री टाइम्स थ्री आया है। मल्टीप्लीकेशन करेंगे इनकी, एलसीएम क्या होगा, two multiply two, two two जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन की मल्टीप्लीकेशन, इनकी मल्टीप्लीकेशन आई है सिक्सटीन। अब थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन और सिक्सटीन की मल्टीप्लीकेशन करेंगे हम यहाँ पे, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, फोर, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व और फोर सिक्सटीन। यहाँ पे वन की मल्टीप्लीकेशन करेंगे हम, हम कितना आएगा twenty seven, two, six plus seven thirteen, one आ गया, वन प्लस टू और two four, four hundred thirty two, यानी कि एलसीएम कितना आया हमारा फोर हंड्रेड थर्टी टू। ये एलसीएम आया है फोर हंड्रेड थर्टी टू। क्या आया है सेकेंड, क्या है सेकेंड, बिकॉज जो फोर्टी एट थी सेकेंड, forty eight, seventy two, one hundred eight, वो तीनों क्या थी सेकेंड थी। वो टाइम पीरियड जो हमें गिवन था जिसपे लाइट्स चेंज हो रही थी, ट्रैफिक लाइट्स, तो वो क्या थी सेकंड में था। तो फोर हंड्रेड थर्टी टू जो एलसीएम निकालना है वो भी किस में होगा, सेकंड में होगा। अब वो कह रहे हैं कि अगर वो चेंज हो रही है सिमल्टेनियसली एट सेवन ए एम, अगर वो सात बजे चेंज हो रही है तो कौन से टाइम के बाद वो दोबारा से लाइट चेंज होंगी। तो हम इसको किस में कन्वर्ट करेंगे, जो फोर हंड्रेड थर्टी टू सेकेंड्स को हम मिनट्स में कन्वर्ट कर लेते हैं। किस में कन्वर्ट करते हैं, मिनट्स में। मिनट्स में कन्वर्ट करेंगे तो one minute is equal to कितना होता है, sixty second. One minute is equal to sixty second और one second is equal to क्या हो जाएगा, वन बाई सिक्सटी मिनट।
One second one minute is equal to sixty second होते हैं तो one second is equal to क्या आ जाएगा? वन बाई सिक्सटी मिनट। और four hundred twenty three four hundred thirty two को हमने मिनट में कन्वर्ट करना है। अगर वन मिनट में वन बाई सिक्सटी मिनट है, one second sorry one second में वन बाई सिक्सटी मिनट है तो four hundred thirty two second में फोर हंड्रेड थर्टी टू सेकेंड में कितनी मिनट होंगी? Four hundred thirty two divide by sixty minute, यानी कि इतनी मिनट हो जाएंगी। इसको हम सिक्सटी से डिवाइड करेंगे, सिक्सटी से डिवाइड हम करेंगे, इधर साइड में हम सिक्सटी से डिवाइड करते हैं, फोर हंड्रेड थर्टी टू को सिक्सटी से डिवाइड करते हैं। हाँ जी, कितने पे आएगा? मल्टीप्लिकेशन करके देख लेते हैं। सेवन पे चेक करते हैं, seven zero zero seven six जा फोर्टी टू, यानी कि फोर हंड्रेड ट्वेंटी आया। सेवन पे डिवाइड किया तो फोर हंड्रेड ट्वेंटी आता है, तो टू में से टू गया, जीरो थ्री में से टू गया, वन, कितना बचा यहाँ पे ट्वेल्व बच गया। सेवन पे आया तो अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो कितना बचेगा? सेवन, सेवन पे पूरा पूरा डिवाइड हुआ और ट्वेल्व बच गया, यानी कि सेवन तो मिनट आई है। क्या आया है इसको डिवाइड करने के बाद? Seven minute and twelve second. क्या बन गया ये, क्या टाइम निकला जब हमने इसको फोर हंड्रेड थर्टी टू को मिनट्स में कन्वर्ट किया तो क्या आया? फोर हंड्रेड थर्टी टू को सेकंड को मिनट में कन्वर्ट करने के बाद सेवन मिनट आए हैं और ट्वेल्व सेकेंड, सेवन मिनट आए हैं और ट्वेल्व सेकेंड आए हैं। अगर पहले लाइट कितने बजे चेंज हो रही थी? सेवन ए एम पे चेंज हो रही थी। टाइम लाइट कितने पे चेंज हो रही थी? सेवन ए एम पे। पहले लाइट सात बजे चेंज हो रही थी तो बाद में कितने बजे चेंज होएगी? तो दे दे चेंज सिमुटेंसली, तो हम यहाँ लिखेंगे दे चेंज सिमुटेंसली, इसमें हम ऐड कर देंगे इसको, they change simultaneously again is equal to seven A M था, सेवन ए एम उसमें हम ऐड कर देंगे सेवन में, सात बज के सात बजे चेंज हो रही थी तो सेवन मिनट और एक्स्ट्रा टाइम लेगी, यानी कि सेवन मिनट हो जाएंगी और ट्वेल्व सेकेंड, यानी कि seven A M seven second and twelve sorry seven सात seven A M and seven minute और ट्वेल्व सेकेंड इतने बजे चेंज होगी। पहले वो लाइट कितने बजे चेंज हो रही थी? सेवन ए एम पे चेंज हो रही थी, पूरे सात बजे मॉर्निंग में वो चेंज हो रही थी। तो जब हमने यहाँ से निकाला तो वो कितने टाइम बाद लाइट्स चेंज हो रही हैं? सात मिनट और ट्वेल्व सेकेंड के बाद वो चेंज हो रही है। तो हम क्या करेंगे, सेवन में उनको प्लस कर देंगे, यानी कि सात बजने के बाद जो सात मिनट और ट्वेल्व सेकेंड पे दोबारा से लाइट क्या होगी, चेंज होगी। Thank you.